ये इंडेक्स क्रैंक है, ये क्रैंक, इसको पकड़ के आप घुमाते हैं, ठीक है। ये आपका इंडेक्स प्लेट होती है इस तरह से, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपको फुल रोटेशन कराना है, इसको पूरा घुमाना है, तो आपका ये जो क्रैंक का पिन है, ये क्रैंक पिन आपका इधर इंडेक्स प्लेट।
हेलो एवरीवन,
आज के इस वीडियो में आप देखने जा रहे हैं millingmachine के अंदर इंडेक्सिंग मैकेनिज्म किस तरह से होती है। इसके बाद हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे जिससे आपको millingmachine की अच्छी तरह से अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो छोटा सा स्कीमेटिक डायग्राम इसका देखते हैं। ये अब देखिए यहाँ पे एक क्रैंक है, ठीक है, ये क्रैंक है और ये इंडेक्सिंग प्लेट है। इधर ये जो आप यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं ये इंडेक्सिंग प्लेट है और ये इंडेक्सिंग प्लेट आपका ये क्रैंक से कनेक्टेड है, ये क्रैंक पिन के थ्रू, इंडेक्स पिन के थ्रू, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको रोटेट कराते हैं, ये आपका क्रैंक है, क्रैंक को आप रोटेट कराएँगे तो क्रैंक पिन इससे अटैच है तो आपका इंडेक्स प्लेट भी रोटेट होगी और इंडेक्स प्लेट और ये आपका माउंटेड आपका इसके ऊपर, ठीक है। ये शाफ्ट है और इस शाफ्ट के ऊपर आपका वॉर्म बना हुआ है, इस वॉर्म से आपका वॉर्म व्हील रोटेट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो 90% आपके आते हैं ये 41 रेशियो रहता है, मतलब ये जब 40 बार रोटेट होगा तो इसका जो वॉर्म व्हील है उसका रोटेशन एक बार होगा। और आपका वॉर्म व्हील के ऊपर आपकी जो बाइस होती है वो माउंटेड रहती है और उसके अंदर आप वर्क पीस को माउंट करते हैं, ठीक है। तो ये मैकेनिज्म है। ओके, तो आपको ये समझ में आ गया होगा। यहाँ से आप इसको रोटेट कराएँगे, रोटेशन देंगे तो आपका ये शाफ्ट रोटेट होती है क्योंकि ये सारी चीज़ें इसी शाफ्ट में माउंटेड है, और ये शाफ्ट रोटेट होगी तो आपका वॉर्म रोटेट होगा और वॉर्म से आपका वॉर्म व्हील रोटेट होगा, ठीक है। इसमें एक चीज़ और एक्स्ट्राऑर्डिनरी है कि जैसे आपको इसको एक रोटेशन कराना है तो आप क्या कर सकते हैं, इस जो यहाँ पे पिन है इस पिन को आप बाहर निकाल सकते हैं और क्रैंक को आप रोटेट करा सकते हैं इसके अबाउट, है ना। क्रैंक रोटेट होगा तो ये भी हो जाएगा। तो जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपको एक रोटेशन नहीं कराना, पूरा पूरा इसका एक रोटेशन नहीं कराना है शाफ्ट का, आपको आधा रोटेशन कराना है, तो इसमें होल्स होते हैं, उन होल्स के बेसिस पे आप आधा रोटेशन करा सकते हैं। क्रैंक को पहले निकाला, फिर घुमाया, फिर जैसे मान लो यहाँ पे आना तो यहाँ पे उसको माउंट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ प्लेट्स यूज़ होती हैं जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए थोड़ा सा इसका पिक्टोरियल डायग्राम और देख लीजिए आप, ये इस तरह से कुछ रहता है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंडेक्स क्रैंक है, ये क्रैंक, इसको पकड़ के आप घुमाते हैं, ठीक है। ये आपका इंडेक्स प्लेट होती है इस तरह से, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपको फुल रोटेशन कराना है, इसको पूरा घुमाना है, तो आपका ये जो क्रैंक का पिन है, ये क्रैंक पिन आपका इधर इंडेक्स प्लेट है, ये इंडेक्स प्लेट में इस पिन के थ्रू अटैच होगा, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको घुमाएंगे तो ये आपका क्रैंक भी घूमेगा, क्रैंक के साथ इंडेक्स पिन भी घूमेगी, और ये सारे इस शाफ्ट में माउंटेड है। ये शाफ्ट भी घूमेगी, ये शाफ्ट घूमेगा तो ये बॉम्ब घूमेगा, बॉम्ब से आपका ये बॉम्ब व्हील घूमेगा, है ना। और ये देखिए यहाँ पे 40 टीथ हैं और ये 1 का रेशियो, वन बाई फोर्टी का रेशियो।
ठीक है, वन बाई फोर्टी आपको मतलब समझ गए, ये फोर्टी बार रोटेट होगा तो ये आपका वन टाइम रोटेट होगा। और प्लेट कैसे होती है, इंडेक्स प्लेट, वो भी आप थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हैं। इंडेक्स प्लेट किस तरह से होती है, वो इंडेक्स प्लेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इस तरह से इंडेक्स प्लेट होती है, यानी इसमें होल्स होते हैं जो वहाँ पे लगा रहे हैं, जैसे फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन इस तरह से, ठीक है। ये सर्किल है, मतलब इस सर्किल के अलोंग फिफ्टीन होल होंगे, इस सर्किल के अलोंग सिक्सटीन होल होंगे, फिर उसी तरह से हम इनका यूज़ करते हैं। अब इसमें जो सबसे सिंपल प्लेट होती है वो brown and sharp milling machine index plate होती है, जिसमें आपका तीन प्लेट का सेट आता है, ठीक है। एक प्लेट में आपके fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty holes होते हैं, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया है, ये यहाँ पे ये इस तरह से, इस तरह से आती है, ठीक है। दूसरी प्लेट twenty one, twenty three, twenty seven, twenty nine, thirty three holes आते हैं। Plate three, thirty seven, thirty nine, forty one, forty three, forty seven, forty nine holes आते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या बताएँ बेसिकली, ये जो प्लेट्स है इसको भी आप चेंज कर सकते हो, है ना। इसमें तीन वैरायटी की प्लेट्स आती हैं, जैसे उसमें और भी आती हैं, लेकिन ये आपका जो specific brown and sharp milling की इंडेक्स प्लेट आती है उसमें तीन प्लेट आते हैं, plate one, plate two, plate three. तो इस प्लेट को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे ये बोल्ट खोला और इधर आप जो क्लैंप है उसको खोला तो ये प्लेट आपका निकल जाएगी, दूसरी प्लेट आप इसकी जगह लगा सकते हैं। अब इसकी ज़रूरत क्या होती है वो आपको numerical से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगे, तो मैं सीधा numerical पे चल रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लेट में कितने होल्स हैं, जैसे पहले सर्कल में इतने होल्स है ना, दूसरी प्लेट में इस तरह से होल्स रहते हैं। अब फॉर एग्जांपल हम एक numerical सॉल्व करते हैं, मान लीजिए आपका वॉर्म व्हील है और उस वॉर्म व्हील के ऊपर अब वर्क पीस माउंटेड है, ठीक है। तो उस वर्क पीस में आपको 14 डिवीजन करने हैं, है ना, कितना 14 डिवीजन करने हैं, है ना। इसी तरह के वर्क पीस वहाँ पे आते हैं, 14 डिवीजन करना है। इक्वल डिस्टेंस वाले डिवीजन हम ये मान के चलते हैं। तो 14 डिवीजन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सीधा क्या होता है देखिए, इसके डिटेल मैंने और भी पहले बताया हुआ है कि बेसिकली क्या होगा, जब आप क्रैंक का एक रोटेशन करेंगे, है ना, ये यहाँ पे आप देखेंगे ये वन बाई फोर्टी का रेशियो होता है। जैसे यदि हम इस पूरी शाफ्ट को एक बार घुमाते हैं तो ये कितनी बार घूमेगा, वन बाई फोर्टी बार घूमेगा, क्योंकि वन बाई फोर्टी का रेशियो है, ठीक। तो आपको इसको कितनी बार घुमाना है, इस केस में चौदह बार घुमाना है, है ना। और चौदह बार घुमाने का मतलब चौदह इक्वल डिस्टेंस पे आपको कट लगाने हैं इस तरह से, इसके ऊपर जो वर्क पीस माउंटेड होगा। तो उसके केस में आपको क्या करना पड़ता है कि सीधा सा रहता है, फोर्टीन होता है, फोर्टी उसको डिवाइड कर देते हैं जितने नंबर ऑफ डिवीजन आपको लेने होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल चौदह डिवीजन करने हैं तो आपने इसको चौदह से डिवाइड कर दिया तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट अपॉन इंटू कितना बचा, ट्वेल्व अपॉन फोर्टी। ये आपको समझ में आ गया होगा, सीधा सा इस तरह से रहता है ना, फोर्टी को आपने डिवाइड कर दिया ट्वेल्व से, ट्वेल्व टू ज़ा सॉरी ट्वेल्व नहीं फोर्टीन, ठीक है। तो ट्वेल्व फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, कितना बचा ट्वेल्व, तो ये आ गया। अब इसको फर्दर और सिंप्लीफाई कर सकते हैं आप, टू टू सिक्स ट्वेल्व, टू सेवन या फोर्टीन। अब इसमें कौन सी इंडेक्स प्लेट लगानी है वो कैसे देखते हैं, आपको देखना पड़ेगा सेवन का डिवीजन किसमें है, ठीक है, सेवन का डिवीजन किसमें है। तो आप देखोगे यहाँ पे एटीन नाइनटीन ट्वेंटी, इसमें किसी में भी सेवन का डिवीजन नहीं है। तो आपको अब इसमें देखो ट्वेंटी वन सेवन का डिवीजन है, ठीक है। तो आप प्लेट नंबर टू यूज़ कर सकते हैं। कौन सा यूज़ कर सकते हैं, प्लेट नंबर टू। तो इसका मतलब ये हुआ कि दो तो इसके फुल रोटेशन हो गए, टू फुल रोटेशन। अब सिक्स बाई सेवन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिक्स बाई सेवन रोटेशन कराने के लिए आपको ये जो क्रैंक है, है ना, ये क्रैंक है, इसको निकाल के आपको इन होल्स काउंट करके मूव कराना पड़ेगा, है ना, होल्स काउंट करके आपको मूव कराना पड़ेगा। अब सिक्स बाई सेवन है तो इसको आप क्या कर लिख सकते हो, सिक्स बाई सेवन को आप ये भी कर सकते हो, इसमें six multiplied by three, seven multiplied by three, मतलब कितना आ गया एटीन अपॉन ट्वेंटी वन। इसका मतलब क्या हुआ कि दो तो हमने फुल रोटेशन करा दिए, फिर हम क्या करेंगे, ये प्लेट नंबर टू सेलेक्ट करेंगे, प्लेट नंबर टू में इक्कीस होल वाला है वाला सर्किल सेलेक्ट करेंगे। इक्कीस होल वाला सर्किल कौन सा, पहला सर्किल है। इस सर्किल में फिर हम कितने होल काउंट करेंगे, एटीन होल काउंट करेंगे और वहाँ पे लगा देंगे, है ना। एटीन होल काउंट करने का मतलब जैसे ये पहला सर्किल है, इसमें एटीन होल काउंट कर लिए, इसको मूव कराया, एटीन होल काउंट करके वहाँ पे फिक्स कर दिया, ठीक है। एक न्यूमेरिकल हो गया है। अब एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करके देखते हैं जिससे आपको और आसानी से समझ आए। तो इसका मतलब दो फुल रोटेशन हो गए और हम क्या सेलेक्ट करेंगे, सेकंड प्लेट सेलेक्ट करेंगे। इसमें कौन सी प्लेट सेलेक्ट करेंगे, सेकंड वाला, और उसमें कौन सा सर्किल सेलेक्ट करेंगे, ट्वेंटी वन वाला, ठीक है। I think आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और न्यूमेरिकल सॉल्व कर डिविजन्स के लिए, ठीक है, ट्वेंटी टू डिविजन्स। तो सीधा सा है, वही करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, फोर्टी को डिवाइड करना पड़ेगा ट्वेंटी टू से। जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो क्या जाएगा, वन एक बार चला जाएगा, डिवाइड करके देख लीजिए भाई, ट्वेंटी टू वन या ट्वेंटी टू, कितना बचा है, एटीन, ठीक है। इसका मतलब एक तो फुल रोटेशन हो गया और ये एटीन बाई ट्वेंटी टू है, ये कहाँ से अचीव होगा, ये आपका अचीव होगा इंडेक्स प्लेट से, ठीक है। तो वन फुल रोटेशन, समझते जाइए भाई, बचा plus eighteen by twenty two है, इसको आप कर कैंसिल आउट कर सकते, टू नाइन जा एटीन इलेवन, ठीक है। तो ये इसको आप लिख सकते हैं वन नाइन अपॉन इलेवन। अब हम ऐसा देखेंगे जिसमें इलेवन का डिवीजन आ रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए फिफ्टीन, इसमें कोई इलेवन का डिवीजन नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिए इसमें भी कोई, हाँ यहाँ पे थर्टी थ्री है, इसमें इलेवन का डिवीजन आ रहा है। तो आप प्लेट नंबर टू सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें वन फुल रोटेशन प्लस प्लेट टू। अब प्लेट टू में नाइन अपॉन इलेवन लाना है है ना, लेकिन आपके पास थर्टी थ्री है तो हम क्या कर सकते हैं, नाइन इंटू थ्री और इलेवन इंटू थ्री, तो मतलब twenty seven upon thirty three. ठीक है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आपने इसको एक तो पूरे को, इस पूरे को एक बार घुमा दिया, उसके बाद ये क्रैंक पिन निकाला यहाँ से, और ये क्रैंक को आपको इंडेक्स प्लेट में कितने होल्स लिए, थर्टी थ्री, जबकि इसमें थर्टी थ्री कहाँ पे लाई कर रहा है, बिल्कुल लास्ट वाले सर्कल में। तो इसका मतलब आपको ये इनर सर्कल यहाँ से ऊपर की तरफ जाते हैं, है ना, ये सबसे कम होल वाला, जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएँ तो होल वाला, तो मतलब आपको लास्ट वाला सर्कल आपको सिलेक्ट करना है प्लेट नंबर टू में। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया होगा। अब एक, एक दो क्वेश्चन और करते हैं जिससे आपको पूरा तरह से चीज़ें क्लियर हो जाएं। अब मान लीजिए ट्वेंटी टू, आपको ट्वेंटी एट डिवीजन लेने हैं, ठीक है, ट्वेंटी एट डिवीजन सीधा है, वही करना पड़ेगा आपको। फोर्टी को डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी एट से, तो ये आपका आ जाएगा वन, और कितना बचेगा, ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी एट। ठीक है ना भाई, हो गए। ठीक है, तो जैसे आपका थ्री अपॉन सेवन आया तो थ्री अपॉन सेवन, अब सेवन का डिवीजन देखेंगे तो सेवन का डिवीजन फर्स्ट प्लेट में नहीं है, सेकंड प्लेट में है, तो सेकंड प्लेट में आप ये दे सकते हैं। इवन सेकंड के बाद आप थर्ड प्लेट भी कंसीडर कर सकते हैं जिसमें भी सेवन का डिवीजन हो। ठीक है, तो यदि मैं इस प्लेट को लूँ, थर्ड प्लेट को, तो क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन सेवन है भाई, one full rotation plus third plate. यदि मैं थर्ड प्लेट को लेता हूँ तो क्या, ठीक है, थर्ड प्लेट को कंसीडर करेंगे तो आप देखेंगे इसमें फोर्टी नाइन वाला आपने लिया। ठीक है, तो ये आपका कितना थ्री अपॉन सेवन है, तो थ्री अपॉन सेवन को आपने कन्वर्ट कर दिया फोर्टी नाइन के टर्म, तो seven into seven forty nine, seven का नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन का ऊपर मल्टीप्लाई, तो ट्वेंटी वन आ गया। ठीक है, तो इसका मतलब आपको करना क्या है बेसिकली, ये जो twenty nine division, twenty one division होंगे, जैसे यहाँ पर एक जस्ट ए सेकेंड, तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये क्रैंक है तो इसका एक पूरा फुल रोटेशन ले लिया, प्लस आपको फोर्टी नाइन, सबसे लास्ट वाला फोर्टी नाइन, तो सबसे वाला लास्ट वाला सर्कल सेलेक्ट किया, और सर्कल में जो इनिशियल पॉइंट है उस इनिशियल पॉइंट से आपने ट्वेंटी वन होल्स काउंट किए और वहाँ पे ये क्रैंक पहुँच जाएगा। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा।